नमस्कार मित्रों, आज के वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि वृषभ राशि वालों का आने वाला तीन दिन यानी कि 26 दिसंबर, 27 दिसंबर और 28 दिसंबर का दिन कैसा बीतेगा। इन तीन दिनों के दौरान आपके जीवन में क्या-क्या परिवर्तन, क्या-क्या बदलाव होगा, अगर आप ये जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को बड़े ही ध्यान से आप सुनने का प्रयास करें। मित्रों, इस वीडियो के अंत में आपके आने वाले समय का अनोखा टोटका है, जिस टोटके को अगर आप आजमाते हैं तो आपका आने वाला तीन दिन बहुत ज़्यादा बेहतर और शानदार होगा। तो वीडियो को बड़े ही ध्यान से आप सुनने का प्रयास करें।
मित्रों, अगर आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टाग्राम का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, तो आप लिंक पर क्लिक करें और इंस्टाग्राम पे आप मुझे फॉलो कर लें। तो अब हम आगे बढ़ते हैं।
मित्रों, सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूं कि आने वाले तीन दिनों के दौरान आपका स्वास्थ्य आपका साथ देगा या नहीं देगा। दोस्तों, आने वाले तीन दिनों के दौरान आपका स्वास्थ्य सामान्य रहेगा, न ज़्यादा बेहतर न ज़्यादा खराब। मित्रों, आप में से जो भी जातक, जो भी दर्शक नशा पान करते हों, धूम्रपान करते हों या शराब का सेवन करते हों, तो आने वाले समय के दौरान इन चीज़ों को आपको छोड़ना होगा, इन चीज़ों को आपको त्यागना होगा, क्योंकि अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो आने वाले समय के दौरान आपके स्वास्थ्य के मामलों में आपके समय का साथ, आपके समय का सपोर्ट आपको नहीं मिलेगा। वैसे आने वाले समय के दौरान अगर आपके दाम्पत्य जीवन की बात करें तो दाम्पत्य जीवन के दृष्टिकोण से आपका समय सामान्य तौर पे बहुत ज़्यादा बेहतर और शानदार है। आने वाले समय के दौरान आपके दाम्पत्य जीवन में आपके जीवन साथी का साथ, आपके जीवन साथी का सपोर्ट आपको अवश्य मिलेगा।
लेकिन आने वाले समय के दौरान अगर आपके घर परिवार की बात करें तो घर परिवार के दृष्टिकोण से आपका समय सामान्य से बहुत ज़्यादा नीचे है। आने वाले समय के दौरान आपके घर वालों के कारण, आपके अड़ोसी पड़ोसी के कारण आपको शर्मिंदगी का सामना बहुत ज़्यादा करना होगा। जिन लोगों को आप जानते हैं उन लोगों के कारण आने वाले समय के दौरान आपकी मानसिक शांति भंग होगी। जिन लोगों को आप जानते हैं उन लोगों के कारण आपको शर्मिंदगी का सामना बहुत ज़्यादा करना होगा। तो इसके बाद बात करते हैं कि आने वाले तीन दिनों के दौरान किस टोटके को आजमाने के बाद आपका समय बेहतर और शानदार होगा। मित्रों, आने वाले तीन दिनों के दौरान आपको करना क्या है कि स्नान ध्यान करने के बाद बजरंग बाण का पाठ आपको करना होगा। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपका आने वाला समय बहुत ज़्यादा बेहतर और शानदार होगा। तो यही था आपके आने वाले तीन दिनों का राशिफल। तो इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर दें, इस वीडियो को आप हर जगह शेयर कर दें। धन्यवाद। जय सिया राम, राधे राधे।